मुखे मंत्री हेमन सोरें ने प्रधान मंत्री नरिन मोदी से मित्र किसानों के लिए पांच करोर मुखमाउजे की मांग की है किसान आंदोलन के दौरान मरे किसानों के परीजनों को सरकारी नौक्णी के साथ उनके लिए सुईधाय देने का काम केंद सरकार की ओर से किया जाए दुर्ख भाज़कुन और हासे अस्पद घोसना है क्योंकि अब पूरी भाज़पा माकमा इस परचार में लगी है कि परधान मंत्री जी किसानों के हिते से यह तो वही वाली बात हो गई कि पहले गला दबाओ गला दबाने के बाद भी ना मरे तो गले लगाओ और यह बताने के प्रयास हो कि हम आपके हिते से ही लगभग देड़ साल होने को जा रहे हैं शावा साल होने को जा रहे हैं यह बात तो शावित हुआ कि देश में आज भी लोगतंत्र देमोप्रसी जिंदा है हम मांग करते हैं हमारी पार्टी मांग करती है कि परधान मंत्री जी ततकाल इस अंदुलन में मारे गए किसानों को पाच-पाच करोड रुपे मौजा दे उन्हें सहीत का दर्जा दे मारे गए किसानों के परिवारों के सदेश्यों को नौकरी दे और उनके उपर जो एफायर हुए है और न्यालाय में लंबित कैसे से उनको अविलम वापस ले और इस आंदुलन में सडकों पर इतने वक्त तक किसान जो सडकों पर थे जो घर बार छोड़कर बाल बच्चों के साथ सडक पर थे उन सभी किसानों के देश के जितने भी किसान थे सडकों उन सभी किसानों के फसल की छती पूर्टी के लिए दस दस लाट पर देश और अविलम किर्सी मंत्री को इस्टिफा दे देना चाहिए इस तरफ देश्टा यूपी चुनाव को लेकर राश्टे नाम सभी के बाद पर्धान मंत्री यूट्तर परदेश गया है देखिए इनको भी पता था और यह बिसुद रूप से इसारा उसी और है कि विशसग्य से आप चर्चा भी होते रहेगी और भाजपातों भी इसका एहसास था कि इसकी खाम्याजा क्या होने वाली है इनके ही वरिस्त नेताओं के कई वक्तव आ चुके हैं इसलिए कि मैं आज की इस घुसना को हासेस्पत बोलता हूं और जिस तरीके से देश के अंदाताओं के साथ विभार हुआ है और आज जिस तरीके से प्रोपोगंडा के तहट किसानों को हितेसी किसानों के लिए हितेसी बनने का प्रयास है अब भाजपा का चेहरा उजागर हो कि खेल को आविजित करने वाले लोगों को बहुत बहुत सुब कामना है और भारतिय टीम को मेरी और से घेर सारी सुपकामना है उस्ताद आपत में पड़ी है जार उस्ताद उसके हाथ में तलवार है तलवार का मुकबला पाइप से अरे वाह आप तो हीरो हो हीरो मैं नहीं गलाइको पाइप है अरे बॉस का कॉल возможно हेलो आज का है आज का हैणल लाइन तो ग्लाइको पाइप है सर ब्लाइको पाइप हम चुकाते हैं एक एक पून की की मत जब दूरती है आस, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने, मुह मोडता है जमाना जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिक निस्सा, देखे मेरे साथ मुखार समवाद